हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel Desi Profit Talk. और आज हम बात करने वाले हैं कि अगर आप सैलरीड इंडिविजुअल हो या आप सेल्फ एम्प्लॉयड इंडिविजुअल हो या आप पेंशनर हो तो आप Bank of Baroda से personal loan के लिए कैसे अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे आपको क्या Features वगैरह मिलेंगे, क्या रेट ऑफ इंटरेस्ट चल रहा है, प्रोसेसिंग Fees कितनी लगती है, डॉक्यूमेंट क्या लगते हैं, तो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको देने वाले हैं bank of Baroda personal loan से रिलेटेड। चैनल पर अगर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को जरूर ऑल पे कर दीजिएगा। तो चलिए आज शुरू करते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हो Bank of Baroda में तीन टाइप की personal loan की स्कीमें चलती है, तीनों के ही बारे में हम डिटेल में इंफॉर्मेशन देंगे। सबसे पहले यहाँ पे बड़ौदा लोन टू पेंशनर। अब जो भी पेंशनर हैं जिनका या तो Bank of Baroda में पेंशन अपनी निकालते हो, चाहे वो डिफेंस पेंशनर हो या गवर्नमेंट पेंशनर हो या आपके फैमिली पेंशनर हो, तो सब लोग जो है personal loan के लिए एलिजिबल होंगे इस स्कीम से लोन लेने के लिए। इसके अलावा यहाँ पे बड़ौदा डिजिटल personal loan भी प्रोवाइड किया जाता है। और इसके बाद अगर आप Baroda digital pre approved personal loan भी यहाँ पे प्रोवाइड किया जाता है, जिनका भी Bank of Baroda में अकाउंट है या सैलरी अकाउंट है यहाँ पे, तो उनको जो है प्री अप्रूव्ड personal loan भी प्रोवाइड किया जा सकता है। तो चलिए तीनों स्कीम के बारे में डिटेल में देखते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं बड़ौदा लोन टू पेंशनर। तो जैसे कि आप देख सकते हो पेंशनर के लिए Eligibility क्या रिक्वायर होती है। तो देखिए कोई भी पेंशनर हो, फैमिली पेंशनर हो, जो जिसकी pension Bank of Baroda में आती हो, तो वो जो है एलिजिबल होंगे। अब जो भी पेंशन है, जैसे कि मान लीजिए कोई डिफेंस पेंशनर है तो उसका भी जो है यहाँ पे अकाउंट वगैरह हो या फैमिली पेंशन है उसका अकाउंट हो यहाँ पे, तो वो लोग जो है Bank of Baroda से अगर पेंशन निकालते होंगे तो उनको जो है यहाँ पे personal loan प्रोवाइड किया जाता है। और इसमें आपको कोई भी को एप्लीकेंट ऐड कराने की जो है जरूरत नहीं है। मिनिमम देखिए एज अप्लाई करने की इक्कीस साल है, मैक्सिमम सेवन सेवेंटी फाइव की एज तक जो है आप अपने लोन को चुका सकते हो। अब यहाँ पे लोन अमाउंट आपको कितना प्रोवाइड किया जाएगा, तो देखिए आप रेगुलर अगर पेंशनर हो और अगर आपकी एज सत्तर साल तक है तो आप आठ लाख रुपए तक का personal loan यहाँ से ले सकते हो। वहीं अगर आपकी एज जो है सत्तर साल के ऊपर है तो आप देखिए मैक्सिमम पांच लाख रुपए तक का लोन अमाउंट यहाँ से ले सकते हो। वहीं अगर हम फैमिली पेंशनर की बात करें तो अगर आपकी एज सत्तर साल तक है, सत्तर साल के नीचे ही है मतलब, तो तीन लाख रुपए तक का लोन ले सकते हो। और सत्तर साल के अगर ऊपर है तो आप डेढ़ लाख रुपए तक का यहाँ पे personal loan ले सकते हो। अब यहाँ पे कितना जो है आप कितने tenure के लिए ले सकते हो, तो यहाँ पे रीपेमेंट जो कैपेसिटी है वो आप, आप जो आपकी जो भी मंथली पेंशन होगी, मान लीजिए मंथली पेंशन आपकी दस हजार रुपए है, तो दस हजार पे आप जो EMI दे सकते हो वो सिक्सटी परसेंट तक दे सकते हो, सिक्सटी परसेंट से ज्यादा नहीं दे सकते, मतलब छह हजार जो है आप EMI दे सकते हो, उससे ऊपर की EMI आप नहीं दे सकते हो। उसके अलावा जो है यहाँ पे रीपेमेंट अगर आपकी ये सत्तर साल तक है तो देखिए साठ मंथ के लिए आप मैक्सिमम लोन ले सकते हो, चूंकि यहाँ पे पचहत्तर साल के लिए मैक्सिमम आप अपने लोन को चुका सकते हो। वहीं अगर आपकी एज जो है सत्तर साल के ऊपर है तो आप मैक्सिमम जो है तीन साल के लिए यहाँ से लोन ले सकते हो। अब यहाँ पे अकाउंट रिलेशनशिप कैसा होना चाहिए, तो, तो यहाँ पे जैसे बताया गया है pensioner should be drawing pension through the branch for at least last three month, मतलब तीन मंथ से आप जो है अपनी पेंशन जो है Bank of Baroda के अकाउंट से निकाल रहे हो, तो ये जो है यहाँ पे मेन Eligibility वगैरह यहाँ पे रिक्वायर होती है। इंटरेस्ट रेट देख लेते हैं पेंशनरों के लिए क्या चल रहा है, तो यहाँ पे देख सकते हो 11.65% से यहाँ पे रेट ऑफ इंटरेस्ट की स्टार्टिंग होती है। अगर Bank of Baroda के आप एम्प्लॉय हो, रिटायर्ड हो तो उनके लिए जो रेट ऑफ इंटरेस्ट दस परसेंट से यहाँ पे स्टार्टिंग होगी। अगर आपका Bank of Baroda में अकाउंट है और पेंशनर हो आप यहीं के, यहाँ से आप अपनी पेंशन निकालते हो तो प्रोसेसिंग Fees नहीं लगेगी और अदर्स के लिए जो एक हजार रुपए की आपकी यहाँ पे लगेगी। कोई भी फॉरक्लोजर चार्जेस नहीं है, पेनल्टी इंटरेस्ट दो परसेंट पर मंथ के हिसाब से यहाँ पे लगते हैं। डॉक्यूमेंट आपको वही सेम देने पड़ेंगे जो है यहाँ पे कंप्लीटली एप्लीकेशन फॉर्म जो है फिल्ड करके देना पड़ेगा, तीन पासपोर्ट साइज फोटो, उसके बाद जो है एक प्रूफ ऑफ रेजिडेंस, एक प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी और आपके डिटेल्स ऑफ पेंशन है, पीपीओ नंबर जो। अब जो सेकंड स्कीम आती है जो कि है यहाँ पे Baroda digital personal loan benefit. अब इससे कोई भी जो है यहाँ पे अगर आपका मान लीजिए यहाँ पे अकाउंट है या नहीं है तो भी आप यहाँ से personal loan ले सकते हो। पेपरलेस प्रोसेस रहता है यहाँ पे, डायरेक्ट डिसबर्समेंट आपको कर दिया जाता है, कोई भी प्रीपेमेंट चार्जेस नहीं है, attractive इंटरेस्ट रेट है और इस स्कीम का नाम है बड़ौदा डिजिटल personal loan. इसको आप जो है ऑनलाइन ही अप्लाई कर सकते हो। अब इसके कुछ Features वगैरह देख लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए आप पचास हजार रुपए से मिनिमम जो लोन है वो पचास हजार का ले सकते हो और उस मैक्सिमम देखिए अगर आप जो है एग्जिस्टिंग कस्टमर हो यहाँ के तो दस लाख तक का ले सकते हो, अगर आप नए कस्टमर हो तो पाँच लाख रुपए तक का, और अगर आपका अकाउंट जो है किसी अदर बैंक में है और अगर आप Bank of Baroda से personal loan लेना चाहते हो तो भी आप पांच लाख तक का लोन ले सकते हो। एज क्राइटेरिया क्या है तो मिनिमम इक्कीस साल एज रिक्वायर होती है और मैक्सिमम जो है सैलरीड के लिए अट्ठावन ईयर रखी गई है और सेल्फ एम्प्लॉयड के लिए पैंसठ ईयर रखी गई है। Eligibility देख लेते हैं क्या रिक्वायर होती है, तो कोई भी देखिए सैलरीड इंडिविजुअल हो गया। अब सेल्फ एम्प्लॉयड में आपके सेल्फ एम्प्लॉयड प्रोफेशनल जैसे कि doctor, engineer, architect, interior designer, tech हो गए, मैनेजमेंट कंसल्टेंट हो गए, तो वो लोग जो है अप्लाई कर सकते हैं, या इंश्योरेंस एजेंट जो होंगे वो लोग भी अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पे एनआरआई जो होंगे वो लोग जो है एलिजिबल नहीं होंगे इस स्कीम से लोन लेने के लिए। अब रेट ऑफ इंटरेस्ट पर क्या ऑफर किया जाएगा, twelve point four zero percent से यहाँ पे रेट ऑफ इंटरेस्ट की स्टार्टिंग होती है और seventeen point seven five percent तक जाता है। अब वो डिपेंड करेगा आप जो है आपका क्रेडिट स्कोर कितना अच्छा, उसके हिसाब से फिर रेट ऑफ इंटरेस्ट आपका तय होगा। प्रोसेसिंग Fees आपके दो परसेंट लगेगा आपके लोन अमाउंट का प्रोसेसिंग Fees, जो कि मिनिमम एक हजार रुपए होगी और मैक्सिमम दस हजार रुपए तक आपकी लग सकती है। डॉक्यूमेंट देख लेते हैं क्या क्या लगेंगे, तो एक मोबाइल नंबर, पैन नंबर आपको देना पड़ेगा, फिर यहाँ पे आधार नंबर भी आपको यहाँ पे देना पड़ेगा। उसके अलावा यहाँ पे digital bank statement last six month का आपको दिखाना पड़ेगा। जो सेल्फ एम्प्लॉयड होंगे उनको जो है आरटीआर जो है लास्ट टू ईयर का देना पड़ेगा। इसका जैसे आप नाम से देख सकते हो बड़ौदा डिजिटल personal loan, तो ये आपका पूरा डिजिटली इसमें प्रोसेस वगैरह होता है, ऑनलाइन ही आप अप्लाई कर सकते हो और ऑनलाइन ही जो है आपका पूरा केवाईसी वगैरह प्रोसेस करा जाएगा। तो ये देखिए यहाँ पे सेकंड स्कीम रही बड़ौदा डिजिटल personal loan. अब जो इनकी तीसरी स्कीम आती है जो कि आती है pre approved personal loan. अब pre approved personal loan जो है उन्हीं को प्रोवाइड किया जाएगा जिनका यहाँ पे सैलरी अकाउंट है, सेविंग अकाउंट है, बिजनेस अकाउंट है, तो उन लोग को जो है प्री अप्रूव्ड ऑफर वगैरह बैंक के प्रोवाइड करती हैं, जिसमें पूरा पेपरलेस प्रोसेस रहता है, आपसे कोई भी डॉक्यूमेंट वगैरह रिक्वायर नहीं होता है। और यहाँ पे रेट ऑफ इंटरेस्ट आपका ट्वेल्व पॉइंट फोर जीरो से स्टार्टिंग होगी और फिफ्टीन पॉइंट नाइन जीरो परसेंट तक जाता है। प्रोसेसिंग Fees आपकी दो परसेंट तक लगती है यहाँ पे लोन अमाउंट का। इसके अलावा जो है कुछ बेनिफिट देख लेते हैं तो पेपरलेस प्रोसेस रहता है, डायरेक्ट डिसबर्समेंट आपको कर दिया जाता है, कोई भी प्रीपेमेंट चार्जेस नहीं है। रेट ऑफ इंटरेस्ट जैसे बताया ट्वेल्व पॉइंट फोर जीरो से स्टार्टिंग है। Features देख सकते हो यहाँ पे मिनिमम पचास हजार और मैक्सिमम पांच लाख रुपए तक का लोन अमाउंट ले सकते हो अठारह से छत्तीस मंथ के लिए।
Age criteria, minimum age apply करने की इक्कीस साल है, मैक्सिमम साठ साल की एज तक जो आप अपने लोन को चुका सकते हो। Eligibility criteria, salaried employ, self employed individual apply कर सकते हैं। जैसे कि बताया यहाँ पे सैलरी अकाउंट है, अगर आपका बिजनेस अकाउंट है, उनको बिना बिना जो है पेपर वर्क के जो है यहाँ पे personal loan मिल जाएगा। अब यहाँ पे क्या जो है डॉक्यूमेंट लगेंगे, तो एक वैलिड मोबाइल नंबर आपको, जो आपका mobile number bank of Baroda के अकाउंट से लिंक होना चाहिए, तो वही मोबाइल नंबर आपको देना, उस आपको आधार नंबर जो है यहाँ पे देना पड़ेगा, जिसमें एक ओटीपी वगैरह आएगा, जिसको ई स्टैंपिंग और ई साइन के लिए यहाँ पे आपको देना पड़ेगा। तो ये देखिए मिनिमम डॉक्यूमेंटेशन पे आपको pre approved personal loan भी यहाँ पे प्रोवाइड किया जाता है। तो अगर आपका भी Bank of Baroda में अकाउंट है तो आप चेक कर सकते हो कि आपको जो है प्री अप्रूव्ड personal loan मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है। ये आप इनकी ऐप के थ्रू जो है आप चेक कर सकते हो। जब आप लोन अप्लाई करोगे वहाँ पे आप अपनी Eligibility वगैरह बेसिक डिटेल्स वगैरह डाल के चेक करोगे तो वहाँ पे आपको बता देगा कि आपको प्री अप्रूव्ड यहाँ पे मिल रहा है नहीं मिल रहा है। अगर आप नहीं मिल रहा है तो आपको जो है बड़ौदा डिजिटल personal loan से आप जो है ले सकते हो। यहाँ पे भी रेट ऑफ इंटरेस्ट आपका सेम जो है ट्वेल्व पॉइंट फोर जीरो से ही स्टार्टिंग यहाँ पे होती है। और अगर आप कोई पेंशनर वगैरह हो, फैमिली पेंशन हो, डिफेंस पर्सन, गवर्नमेंट पेंशन, कोई पेंशन हो जो अपनी पेंशन जो है Bank of Baroda से निकालता हो, तो वो लोग भी जो है यहाँ पे personal loan apply कर सकते हैं और उनको देख सकते हो कितना जो है अमाउंट वगैरह प्रोवाइड किया जाता है। आठ लाख रुपए तक का जो है मैक्सिमम अमाउंट आपको प्रोवाइड किया जाएगा। तो ये देखिए हमारी इन्फॉर्मेशन है bank of Baroda personal loan से रिलेटेड। इसके अलावा अगर आपको इसके ऑफर वगैरह जानने हैं तो ऑफर वगैरह आप इस वेबसाइट पर चेकआउट कर सकते हो। यहाँ पे आपको हर बैंक का होम लोन हो गया, personal loan हो गया, car loan, two wheeler loan, education loan, saving account, credit card, इन सब के आपको ऑफर वगैरह के लिंक मिल जाएंगे। इसके अलावा देखिए यहाँ पे देखिए personal loan के आपको लिंक मिल जाएंगे। अब यहाँ तो देखिए यहाँ पे bank of Baroda personal loan का आपको लिंक मिल जाएगा, इस पे आप देख सकते हो। अगर आपको डायरेक्ट ऑनलाइन अप्लाई करने का लिंक चाहिए तो यहाँ पे आपको डायरेक्ट मिल जाएगा। इसके अलावा देख सकते हो और भी इंफॉर्मेशन, जैसे डॉक्यूमेंट क्या लगेंगे, इंटरेस्ट रेट क्या चल रहा है, Eligibility क्या रिक्वायर होती है और कोई ऑफर वगैरह लॉन्च किया होगा बैंक ने, वो भी आप यहाँ से चेकआउट कर सकते हो। तो इसका भी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, एक बार जाके जरूर चेकआउट करेगा। तो इन्फॉर्मेशन अगर आपको हमारी पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और हमें आप कमेंट करके बता सकते हो कि आगे आप किस लोन के बारे में हमसे जानना चाहते हो। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।